हेलो बच्चों, इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यूपी बोर्ड 2023 में पूछा गया प्रश्न, एक आयताकार कागज 40 सेंटीमीटर गुणा 22 सेंटीमीटर को मोड़कर एक खोखले बेलन के आकार में बनाया जाता है। इसकी ऊंचाई 40 सेंटीमीटर है, बेलन की त्रिज्या क्या होगी? तो ये हमारे पास एक आयताकार कागज है, इसकी लंबाई 40 सेंटीमीटर और ये चौड़ाई इसकी जो है 22 सेंटीमीटर है। इसको मोड़कर एक खोखले बेलन के आकार में बनाया जाता है जिसकी ऊंचाई 40 सेंटीमीटर है। यानी इसे इस तरह से खड़ा कर देंगे और खड़ा करने के बाद इसे बना देंगे हम बेलन। तो ये जो ऊंचाई है, यानी जो लंबाई थी वो बन गई इसकी ऊंचाई 40 सेंटीमीटर और इसकी जो चौड़ाई थी वो इसकी ये बन गई परिधि। तो परिधि बराबर हो गई इसकी, इस जो आधार की परिधि हो गई इसकी वो हो गई हमारी 22 सेंटीमीटर। जब कागज को चौड़ाई के परते मोड़ा जाता है 40 सेंटीमीटर ऊंचाई वाला बेलन बना दिया जाता है तो चौड़ाई आधार की परिधि बन जाती है। तो यहाँ पर परिधि हो जाएगी टू पाई आर. अगर इस आधार की त्रिज्या आर है तो टू पाई आर बराबर बाईस सेंटीमीटर। पाई की वैल्यू बाईस बटे सात होती है, गुणा आठ बराबर बाईस, तो बाईस से बाईस कट जाएगा, दो बट्टे सात इंटू आर बराबर हो जाएगा वन। कैंची का गुणा करेंगे तो आर हो जाएगा सात बट्टे दो, यानी तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। तो इस तरह से इसके आधार की बेलन की त्रिज्या हो जाएगी तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर और यही हमारा उत्तर होगा। तो इस तरह से इसकी त्रिज्या हुई तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। आशा करता हूँ आपको ये समझ आया होगा। वीडियो पसंद है तो लाइक जरूर कर दें, चैनल को शेयर एवं सब्सक्राइब भी कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।